नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बिहार अमीन जो LRC amin है उसकी बहाली प्रक्रिया को लेकर सारे बातों पर चर्चा करेंगे, जैसे कि सरकार के द्वारा क्या बोला गया था और इतने समय क्यों लग रहे हैं आप लोगों की बहाली को लेकर, जैसे कि फरवरी बोले गए थे कि बहाली प्रक्रिया को लेकर, तो क्या कुछ है सारी जानकारियाँ हम साझा करेंगे ऑफिशियली और अनऑफिशियली। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे आपको बिहार अमीन और बिहार सरकार से रिलेटेड जो भी वैकेंसी आते हैं उसके रिगार्डिंग सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं आप लोगों की बहाली प्रक्रिया को लेकर के क्या कुछ अभी बहाली प्रक्रिया को लेकर अपडेट है। आप लोगों की बहाली प्रक्रिया को यदि बात करें तो जब पहले बहाली निकाली गई थी, जो कि विशेष सर्वेक्षण जो जिसका विज्ञापन संख्या थे पाँच बाईस छः दो हज़ार बाईस, उसके बाद हम यदि बात करें तो इस तरीके से इसका विज्ञापन संख्या दिया गया था। लेकिन इसकी जो वैकेंसियाँ थी उसको पूरा कैंसिल कर दिया गया कि 2019 की नियमावली से अब बहाली का प्रोसेस नहीं होंगे। नहीं तो जैसे कि आलोक मेहता जो बिहार सरकार के भूमि एवं राजस्व मंत्री है, उन्होंने बोले थे कि हम बहाली की प्रक्रिया फरवरी में पूर्ण करेंगे, बहाली में फरवरी हो जाएगा। लेकिन फरवरी तो आज समाप्त होने को भी है, बहाली तो छोड़िए, अभी तक बिहार सरकार ने इसमें आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू नहीं किए हैं। जैसे कि पहले विज्ञापन में बोला गया कि फरवरी में हम बहाली कर लेंगे, हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सर्वे करवाने में और मई जून तक हमको सर्वे करवाना है। लेकिन सरकार अपने अनुसार से काम को नज़र नज़रअंदाज करते हुए भी, क्योंकि काम तो जनता का ही होगा, उसका नज़रअंदाज करते हुए बहाली को कैंसिल कर दिया अपने मुताबिक, जैसे कि इलेक्शन को लेकर या जो समझिए आपको जो समझना हो उस लेकर वैकेंसी को कैंसिल कर दिया और बोला गया कि एक महीना के हम एक महीना के बाद, एक मंथ के बाद हम नए सिरे से बहाली की प्रक्रिया बीसीईसी को सौंपते हैं और बीसीईसी विज्ञापन निकालेगी, विज्ञापन में सुधार करेगी और जिस तरीके से बीसीईसी को एग्ज़ाम लेने होंगे उस तरीके से लेगा। तो अभ्यर्थी उसके लिए भी तैयार है। अभ्यर्थी की तो मांग है कि हम लोगों की मार्क आधार पर बहाली हो, लेकिन आप एग्ज़ाम पैटर्न पे ले रहे हैं तो उसमें भी तेज़ी दिखाते तब ना। इतने मंथ हो चुके ना आपने आवेदन निकाले, ना ही कोई आवेदन की तिथि निर्धारित किए, विज्ञापन भी जारी नहीं किए हैं और मार्क आधार पर आप लेना भी नहीं चाहते हैं। तो और वैसे अभ्यर्थियों ने जो केस फाइल किया है उसको लेकर भी थोड़ा सा लेट हो रहे हैं, क्योंकि फरवरी अब आधे फरवरी हो चुका है, लेकिन केस फाइल का ज़्यादा समय हो चुका है, लेकिन अभी तक नहीं आया। आएगा निश्चित रूप से और जैसे आएंगे हम सारे अपडेट आपको बताएंगे। तो सरकार की कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा जो इलेक्शन को लेकर पॉलिसी या जो कहिए जो पॉलिसी रहती है उस लेकर सारे अभ्यर्थियों की प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जॉब तो और LRC amin में तो सारे जितने भी कैंडिडेट्स हैं सबको फिक्स हो चुका था कि जिसको मार्क है उसको जॉब हो जाएगा, क्योंकि जॉब जो मार्क आधार पर बहाली होते हैं उसमें धांधली कम होते हैं, फर्जीवाड़े कम होते हैं। जैसे कि एग्ज़ाम पैटर्न पे लेते हैं तो एग्ज़ाम में बहुत सारा होता है कि सेंटर मैनेज ये वो लीक हो जाते हैं, ये सब होते हैं, लेकिन मार्क आधार पे ये सब नहीं चलते हैं, क्योंकि एक दूसरे फ्रेंड को भी पता रहता है इसको कितना नंबर है और कितना कॉलेज में सब एक दूसरे को जानते रहते हैं कि इसको इतना परसेंटाइल है, तो उस अनुसार बहुत ज़्यादा पता भी चल जाता है और वेरीफाई किए जाते हैं तब भी पता चल जाते हैं। जैसे कि 2019 में ही बहुत ज़्यादा फर्जी हुए थे तो लगभग 200 जो अमीन कर्मी थे उसको 200 अमीन कर्मियों को पकड़ा गया है और उन पे कार्रवाई भी किया गया, एफ I R दर्ज भी किया गया है। तो निश्चित रूप से इस बार फर्जीवाड़े कम होते, लेकिन उस पैटर्न को ही बदल दिया कि अब हम मार्क आधार पर लेंगे ही नहीं। BTSC था उसको भी कैंसिल कर दिया और उसके बाद BTSC के पास एक और वैकेंसी थी स्वास्थ्य विभाग से रिगार्डिंग, उसको भी बिहार सरकार ने कैंसिल कर दिया। तो अब बिहार सरकार दिखाना क्या चाहते हैं वो आप सब भी समझ सकते हैं, क्योंकि वो इलेक्शन तक लेकर जाना चाहते हैं सारी बहाली को। तो यदि ऐसे कि फरवरी भी समाप्त होने वाले हैं और देखते हैं कि BCC कब तक इसका जो विज्ञापन होते हैं वो जारी करेंगे और जैसे ही BCC की तरफ से विज्ञापन जारी किया जाएगा हम निश्चित ही आपको बताएंगे। तो आप चैनल के साथ बने रहे। यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे आपको बिहार अमीन, बिहार स्वास्थ्य विभाग और BTSC से रिगार्डिंग सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.